अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे और फिट फाइन होंगे। भी वीडियो होने जा रही है इन्फॉर्मेटिव बिकॉज़ आज मैं बात करूँगी एक मेन इंग्रेडिएंट की, यानी कि aloe vera gel की, कि इसके क्या क्या इस्तेमालात हैं और aloe vera gel कहाँ इस्तेमाल नहीं होती। भाई, जितनी भी आपकी होम रेमेडीज़ हैं, इवन के आपके कॉस्मेटिक्स के कोई भी प्रोडक्ट्स हैं, उनमें aloe vera gel जो है वो मस्ट ऐड की जाती है। आप फ्रेश aloe vera का यूज़ कर लें या आप इस तरह की मार्केट वाली बाय कर लें, दोनों का इस्तेमाल जो है वो बेहतरीन है। आप इस तरह की ले लें, किसी भी ब्रांड की ले लें, कोई भी aloe vera gel ले लें, बहुत सारी रेमेडीज़ में ये इस्तेमाल होती है। aloe vera gel जो है बहुत सारी रेमेडीज़ में इस्तेमाल होती है, लेकिन आज मैं आपको बताऊँगी कि रेमेडीज़ के अलावा आप इस aloe vera gel को मेन इंग्रेडिएंट रखते हुए इसके साथ ऐसे कौन कौन से इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करते हुए अपने फेस से बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सलूशन कर सकते हैं, अपने फेस से बहुत सारी डर्ट, इम्प्योरिटीज़ और बहुत सारे इश्यूज़ को हल कर सकते हैं। So make sure like subscribe to my channel और बेल आइकन को ज़रूर आपने प्रेस कर लेना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। भाई मेन इंग्रेडिएंट है जी हमारा aloe vera gel. आपने हमेशा वही बाय करनी है जिस पे आपको यकीन हो। आपने किसी ब्रांड की बाय करनी है, जाएँ गुड टू गो, आप जाएँ लें और उसको इस्तेमाल करें। इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं कि अगर आप इसको किसी के साथ डाइल्यूट करके भी ना इस्तेमाल करें, बल्कि इसको डेली आपने फेस वॉश करें और उसके बाद इसको लोशन के तौर पे ही या किसी भी हाइड्रेशन क्रीम के तौर पे इसको अपने फेस पे लगा लें, जस्ट aloe vera को अप्लाई कर लें तो आपके लिए ये काफ़ी होगा। रात को बहुत सारे नाइट क्रीम्स इस्तेमाल करके सोते हैं, तो नाइट क्रीम्स की जगह अगर आप aloe vera को ही लगाकर अपने फेस पर सो जाएं और महीने दो महीने तक ये प्रोसेस जारी रखें तो आपका फेस जो है वो बहुत ज़्यादा हाइड्रेट हो जाएगा। जब हाइड्रेट होगा तो डेफिनेटली उस पर बहुत सारी आने वाली प्रॉब्लम्स जो हैं वो हल हो जाएंगी। मैकनी सबसे बड़ी प्रॉब्लम भाई हमारी टीन एज गर्ल्स की, बिकॉज जंक फूड तो हमसे ख़त्म नहीं होता, वो भाई हमने खाना ही खाना है, वो तो हमसे हमारी बस नहीं होगी। कोक भी हमने पीनी पीनी है भाई। तो इस तरह के जो प्रोडक्ट्स हैं फिर साथ साथ हमें इस्तेमाल करने ज़रूरी होते हैं अपनी स्किन को फ्रेश रखने के लिए। भाई फर्स्ट यूज़ तो ये है कि जी आप aloe vera को खुद ही अकेली कोई बेचारी को इस्तेमाल कर लें, इसे किसी की ज़रूरत नहीं है, ट्रस्ट मी, किसी की मोहताज नहीं है कि आप इसको किसी में ऐड करें तो ही इसका काम चलेगा। ये अकेली ही सब पे भारी है, सुना आप लोगों ने, अकेली सब पे भारी है। तो अब मैं बहुत सारी इंग्रेडिएंट्स के साथ इसका इस्तेमाल बताऊंगी कि बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ इसका अलग अलग क्या है, क्या क्या इसके यूजेस हैं। भाई जिसको जो इशू है वो वो वाला फार्मूला पिक करे और उसको अप्लाई करना स्टार्ट कर दे। फर्स्ट वन जी, आप aloe vera gel को एप्पल साइडर विनेगर में डल्यूट करके डाल के मिक्स करके जो करना है करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी एक्नी के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। आपकी फेस पे जो स्पाइडर वेन्स आ जाती हैं, बहुत सारी लड़कियों को ये इशू है कि उनके फेस पे स्पाइडर वेन्स होती हैं या उन्होंने उनकी बेबी स्किन होती है या भाई क्रीम लगा लगा के उन्होंने अपनी फेस का बेड़ा गर्क कर लिया तब भी स्पाइडर वेन्स आती हैं, या भाई उनकी स्किन शुरू से बचपन से ही बहुत सुपर सेंसिटिव है, बेबी स्किन है, तब भी उनके फेस पे स्पाइडर वेन्स आती हैं, भाई उसके लिए ये बहुत बेनिफिट है। टिप नंबर जी टू, हम इसको कैस्टर ऑयल में, aloe vera gel को कैस्टर ऑयल में डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भाई हमारी आईब्रोज के लिए, आई लैशेज़ के लिए बेहतरीन बेहतरीन सीरम है। महंगे महंगे सीरम्स की कोई ज़रूरत नहीं है। ये इतना बेहतरीन के तौर पे काम करेगा कि आपकी आई लैशेज़ जो हैं वो दो से तीन माह में इस्तेमाल करते करते ही अच्छी खासी बड़ी हो जाएंगी। फिर आप कहेंगे वाह भाई ये तो बड़ी कमाल की टिप थी और हम कहाँ सोए रहे कि हमारे पास ही ये चीज़ें थी। भाई aloe vera gel तो हर घर में होती है, अगर हर घर में नहीं होती तो पास करीब ही किसी भी स्टोर में आपको ये इजीली मिल जाएगी, तो आप वहाँ से जाके इसको बाय कर लें। मेक श्योर आप इसको अपनी रेमेडीज़ में इस्तेमाल किया करें क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर आप इसको, अच्छा अगर आपने रेमेडी बना के रखनी है ना अपनी आ, एक हफ्ते के लिए, दो हफ्ते के लिए, तो आप मेक श्योर इस तरह की ही मार्केट वाली बाय करें, चाहे किसी ब्रांडेड को aloe vera लेके बाय कर लें, बट फ्रेश का काम सिर्फ एक से दो दिन का होता है, उसके बाद आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर नहीं कर सकते। भाई थर्ड ये है कि अगर आपने अपने फेस से इम्प्योरिटीज़, डर्ट को रिमूव करना है, अपने वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स के लिए अगर आपने यूज़ करना है, तो आप aloe vera gel को चारकोल में इस्तेमाल करके उसका पेस्ट बना के अपने फेस पे लगा सकते हैं और उसके बाद 10 से 15 मिनट के बाद आपने वॉश आउट कर देना है। चारकोल जो है वो आपकी स्किन से डर्ट इम्प्योरिटीज़ को खींच के बाहर निकालता है और आपके पोर्स को बेहद क्लीन कर देता है। इतने हद तक क्लीन करता है आपके पोर्स कि आपकी जो वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स का नामो निशान बाकी नहीं रहता। बट मेक श्योर आपने सारी इस रेमेडीज़ को प्रॉपर तरीके से करना होता है और मुसलसल करना होता है, एक दो में काम नहीं चलेगा भाई, तो मुसलसल करना है और प्रॉपर तरीके से करना है। भाई थर्ड इसका यूज़ ये है कि आपने इसको आपने इसको इस तरह aloe vera gel ली, टी ट्री ऑयल के दो से तीन ड्रॉप्स डाले, उसको पेस्ट बनाया और एक छोटी सी बॉक्स में बना के रख लिया। टी ट्री ऑयल जो है ये भी आपकी एक्नी के लिए बहुत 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 हेल्पफुल है। अगर आप इसको अकेले ही कॉटन कॉटन बड से आप इसको लगा लें तो वो भी इनफ है, बट बहुत सारी गर्ल्स को इशू हो जाता है, इससे एलर्जी हो जाती है, सूट नहीं करता या जलन होना स्टार्ट हो जाती है, तो वो भाई इसको aloe vera gel में डाइल्यूट करके ही इस्तेमाल करें। Aloe vera gel आपको हाइड्रेशन के साथ साथ स्मूथ स्किन के साथ साथ बहुत सारे फ़ायदे जो है वो और भी देता है। भाई थर्ड इसका यूज़ ये है कि आप aloe vera gel को कोकोनट ऑयल में इस्तेमाल करके आप इसको अपने फेस के लिए एक प्रॉपर तरीके का मेकअप रिमूवर बना सकते हैं, प्रॉपर तरीके का क्लिनजर बना सकते हैं, प्रॉपर तरीके का मसाजर बना सकते हैं। कोकोनट ऑयल के तो वैसे ही बहुत सारे फ़ायदे हैं। आप इसको वैसे भी अपने फेस पे अगर आप उसको लगा लें, उसका मसाज कर लें, तो आपके फेस से बहुत हद तक डर्ट इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। नेक्स्ट जो है वो इसका Aloe vera gel लें और उसमें इस तरह के विटामिन ई यानी कि इवियन के जो कैप्सूल्स हैं, चाहे वो दो टू हंड्रेड एम जी है या फोर हंड्रेड एम जी है या जितने भी एम जी का है, ये फोर हंड्रेड एम जी का है, ग्रीन वाला I think two hundred M G का होता है।
आपका।
सो आप एक आपने कैप्सूल लिया और aloe vera gel ली, उसको डाला, पेस्ट किया और आप इसको अपने फेस पे ओवरनाइट के लिए डेली बेसिस पे इस्तेमाल कर सकते हैं। बेहतरीन किस्म की नाइट क्रीम है। नाइट क्रीम मैं ऑलरेडी अपने चैनल पे आपको दे चुकी हूँ, बता चुकी हूँ विटामिन ई की और aloe vera की, और प्लस मैंने वाइट वाइटनिंग कैप्सूल जो है वो ऐड किया था। ये तीन प्रोडक्ट्स को मिक्स करते हुए मैंने आपको नाइट क्रीम बताई थी। बेहतरीन नाइट क्रीम है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कुछ नहीं है। बहुत सारी महंगी महंगी क्रीम्स आप लेते हैं और उसका रिजल्ट भी महीने बाद ऐसा ही आता है और पैसे अलग से आपके खर्च हो जाते हैं। भाई नेक्स्ट आपका ये है कि आप aloe vera gel को ग्रीन टी, जी हाँ भाई ग्रीन टी, ग्रीन टी का बैग लिया आपने जो आपको मिलती है, आपने aloe vera gel को उसमें ग्रीन टी आपने कट की, उसका बैग कट किया, उसका सारा मटेरियल आपने aloe vera gel पे बस किया और उसको मिक्स किया, पेस्ट किया और अपने फेस पे अप्लाई किया। या आपके फेस से आपके जो डार्क स्पॉट्स हैं, आपकी पिगमेंटेशन है, फ्रैकल्स है, फाइन लाइन्स है, उनके लिए बेहद कमाल की एक रेमेडी है कि आप ग्रीन टी में किस तरीके से aloevera को इस्तेमाल करते हैं। भाई उसके पानी में नहीं, ग्रीन टी जो आपको बैग मिलता है उसी के पाउडर को आपने उसमें डालना है aloe vera gel में और अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है। नेक्स्ट है जी आपने ग्रीन टी को, ग्रीन टी सॉरी, आपने aloe vera gel को टर्मरिक यानी जी हाँ जी हल्दी, हल्दी के साथ आपने इसको अपने फेस पे पेस्ट बना के अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो आपकी फेस पे ब्राइटनिंग लाइटनिंग इफेक्ट आता है। आपके फेस पे जितने भी सारे निशान होंगे उनके लिए बेहतरीन बेहतरीन किस्म से ये काम करेगा। नेक्स्ट, अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन पे जो है वो टैनिंग हो गई है तो डी टैन करने के लिए एक आप डी टैन पैक बना सकते हैं। यह बहुत ही अच्छी रेमेडी है। आपने कॉफ़ी लेनी है और आपने aloe vera gel लेनी है। कॉफ़ी और aloe vera gel दो मेन इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो कि आपके फेस पे अगर डी टैनिंग हो गई है, आपकी बॉडी टैन हो गई है या आपकी बॉडी का कोई भी पार्ट है, या आप अपने स्किन को, कॉफ़ी जो है बेसिकली आपकी स्किन को ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है, लाइटनिंग इफेक्ट देता है। अगर आप इसको मुसलसल इस्तेमाल करते हैं, मेक श्योर कॉफ़ी जो है वो ओरिजिनल हो, कोई ऐसी ना हो। अगर आप जार अफोर्ड नहीं करते भाई, आप जो है वो साशे में भी वही आती है, सेम यही होती है, कोई फ़र्क नहीं होता। आप साशा ले लें, एक छोटा पैकेट जो होता है वो लें, उसमें aloe vera gel ऐड करें, उसका पेस्ट बनाएं और अपने फेस पे लगाएं और पाँच से दस मिनट अच्छे से मसाज करें। बेहतरीन किस्म का आपका वो क्लिनजर है। बड़े बड़े महंगे महंगे क्लिनजर से बेहतर ये वाला क्लिनजर है। भाई ये सारे इतने सारे यूजेस के मेरा सांस फूल गया, इतने सारे यूजेस हैं aloe vera के कि आप इसको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के साथ इस्तेमाल करके अपनी स्किन के बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो हल कर सकते हैं। सो मेक श्योर आपको मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर नहीं भी आई तब भी please like subscribe to my channel. मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।